आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। बीएड स्कॉलरशिप की मैं बैक टू बैक वीडियो ला रहा हूँ ताकि आप लोग कोई भी गलती ना करो यार, आपकी स्कॉलरशिप 100% आ जाए। ठीक है, इसके पहले भी मैंने कई वीडियो अपलोड किया हूँ, आपके चाहे डॉक्यूमेंट से रिलेटेड हो फिर या किसकी स्कॉलरशिप आएगी, कितना परसेंट होना चाहिए, डिस्क्रिप्शन में मैं उसकी प्लेलिस्ट की लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से जाके सब वीडियो देख डालो। उसके बाद फॉर्म अच्छे से अप्लाई करो। जिन बच्चों ने फॉर्म अप्लाई कर दिया या फिर जो कर रहे हैं, उसके बाद आप एक फाइनल प्रिंट आउट कॉलेज में जमा करोगे, उसी से रिलेटेड मैं इस वीडियो में बात करूंगा कि आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए जब आप कॉलेज में जाओ फाइनल प्रिंट जमा कराने। ठीक है, उसके बाद मैं बात करूंगा कि आप लोग जो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट पे कमेंट कर रहे हो कि सर मेरी ये ये प्रॉब्लम है, मैं इन पे कंप्लीट डिस्कस करूंगा ताकि आपका सब कन्फ्यूजन दूर हो जाए। शायद यह मेरी बीएड स्कॉलरशिप पे आखिरी वीडियो हो सकती है। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान से देखो, पेशेंस बनाए रखो, एक एक पॉइंट को समझ लो। ठीक है, चलो सबसे पहले समझते हैं फाइनल प्रिंट आउट के लिए आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए जब आप कॉलेज में जाओ। तो सबसे पहले बात करते हैं हार्ड कॉपी की, जो आप लोग फाइनल प्रिंट आउट लेके जाओगे कॉलेज में, उसके साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। तो इनकम सर्टिफिकेट का जो है आपके पास एक पास कर लियो बीए या बीएससी, उसके बाद आपका गैप वर्ष है, गैप ईयर है, तो उसका एक सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा। हाई स्कूल की मार्कशीट का फोटो कॉपी, उसके बाद आप लोग पिछले साल जो पास किए उसकी एक सर्टिफिकेट, चाहे बीए हो बीएससी हो कुछ भी, जिसके बेस पे आप लोग एंट्रेंस एग्जाम और एडमिशन लिए हो, उसकी एक फोटो कॉपी ले लीजिएगा। ठीक है, bank passbook with attach IFSC code, IFSC code साफ साफ दिखना चाहिए। बैंक के पासबुक का जो फ्रंट का जो है उसका प्रिंट आउट लीजिएगा, उस पर IFSC code होना चाहिए। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट भी है भैया, इसी में आपकी स्कॉलरशिप आएगी, इसी के बेस पर। ठीक है, ये सर्टिफिकेट हुआ। अब उसके बाद समझ लेते हैं आपकी problems. Bank account related issue, कई बच्चों ने मुझे कमेंट किया कि सर मान लो मेरा जो एडमिशन हो गया प्रयागराज में और मेरा होम डिस्ट्रिक्ट है प्रतापगढ़, तो सर मैं कहाँ का अकाउंट लगाऊं? तो बच्चे आप कहीं का भी अकाउंट लगा सकते हो, किसी भी डिस्ट्रिक्ट का, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आधार कार्ड रिलेटेड इशू, बच्चे अगर आधार कार्ड में आपका एड्रेस थोड़ा बहुत भी गलत है तो आप लोग अपना सही एड्रेस भरिएगा। ठीक है, और एड्रेस में यही जो आप लोग एड्रेस है कि अगर आधार कार्ड में थोड़ा बहुत भी दिक्कत है तो आप लोग सही एड्रेस उसमें फिल करिएगा। ठीक है, इनकम सर्टिफिकेट रिलेटेड इशू, ये इंपॉर्टेंट है, ये इसका नंबर आप लोग अच्छे से भरिएगा, इसकी जो है कि वैलिडिटी अच्छे से भरिएगा, 3 साल से कम होना चाहिए दोनों। ठीक है, और ख़ासकर ये करो जो बच्चे बनवा रहे हैं वो 36,000 से कम होना चाहिए इनकम सर्टिफिकेट। ठीक है, फिर भी कोई डाउट बचता है, और एक डाउट और है मोबाइल नंबर। तो बच्चे जो मोबाइल नंबर वो आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, और जो आपका बैंक अकाउंट है वो आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। बैंक अकाउंट में आपका आधार कार्ड जरूर होना चाहिए, कंपलसरी है ये। इन बातों को आप ध्यान से सुन लो।
फिर भी कोई डाउट बच जाता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। एक बार वीडियो को अच्छे से और देखो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। चलो इसके बाद हो सकता है तो मैं एक वीडियो और लाऊंगा जो फाइनल प्रिंट आउट होगा, जिससे आप लोग अपना जो है फॉर्म मिला लीजिएगा, ठीक है। चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ। बीएड या बीटीसी जो इसमें भी आप लोग एडमिशन ले लिए हो, आगे की तैयारी करोगे, ये चैनल आपको बेस्ट से बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो चैनल के साथ जुड़ जाओ यार, सपोर्ट करने के लिए अपने Friend circle में शेयर भी कर दो ताकि कोई भी गलती ना करे, कोई भी स्टूडेंट, आपका कोई फ्रेंड हो चाहे कोई भी हो, ठीक है। चलो बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखो, पढ़ाई करते रहो।